अस्सलामुअलैकुम। एक आज आपने ले लेना है और इसके बाद आपने लहसुन ले लेना है। ये दोनों चीज़ें आपको कर से मिल जाएंगी। तो इनसे ऐसा कमाल का तेल मैं आज आपको बनाने का तरीका बताऊंगा कि जिसे लगाने के बाद सिर्फ 10 मिनट आपने इंतज़ार करना है और फिर इसका ऐसा असर होगा कि आप यह देखकर हैरान रह जाएंगे। लंबाई मोटाई में भी इजाफा करेगा। और उसके अलावा जिन लोगों को मतलब मसला है कि बीवी के पास जाते ही हमारे हो जाते हैं, वैसे लोगों के लिए यह तेल बहुत ही कमाल का होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं और बनाते हैं ज़बरदस्त किस्म के तेल को। अब आपने ज़रा गौर के साथ समीना है। सबसे पहले आपने लाइसेंस ले लेना है, लहसुन आपने देशी ले लेना है और विश्लेषण के जनाब आपने एक और इस तरीके से दो और इस तरह से तीन, जब वे और इस तरीके से चार जब आपने निकाल लेना, ठीक है। तो चार जगह के निकालने के बाद सबसे पहले आपने को छील करके साफ कर लेना है। देसी लहसुन को छीलने में थोड़ी आपको दुश्वारी होगी, लेकिन इसे आपने आराम के साथ छीन लेना है। तो इस तरीके से जनाब लहसुन को आपने छील कर बिल्कुल साफ कर लेना है। इस चैनल पर आपको बहुत ही कमाल के टोटके मिलते रहेंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आपने लार्सन को इस तरीके से अच्छी तरह से काट लेना है। चारों जगहों को बिल्कुल इस तरीके से आपने बारी कर लेना है किसी बर्तन के अंदर। तो इस तरह से जनाब लहसुन को काटने के बाद अब मैं आपको बताता हूं, ये देखें, ये इसको भी हम बिल्कुल बारी करके काट लेते हैं। तो इसके बाद आपने प्याज ले लेना है, पर आज आपने मानस आजकल ले लेना, ज़्यादा बड़ा ना हो, ज़्यादा छोटा भी ना हो। तो इसके आपने दो टुकड़े कर लें, ने सेंटर से काट कर इसके ऊपर वाले जो छिलका है वो आपने उतार लेना है और इसके सेंटर में एक मोटा सा ऊपर वाला लेयर होता है वो आपने निकाल लेना है। उसको भी आपने लहसुन के बिल्कुल बीच में काट लेना है। इसके बाद सरसों का तेल आपने ले लेना है और सरसों का तेल लेने के बाद इसके अंदर आपने कर देना है। इन तीनों चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद आपने जिन आपको हल्की आंच पर थोड़ी देर के लिए चूल्हे पर चढ़ा देना है और साथ साथ समझ को हिलाते रहना है। अब आपने इसको कितना पकाएं मैं आपको बताता चलूं। इसको आप नहीं जनाब जलाना नहीं है, ब्राउन हो जाए जब आपने इसको उतार लेना है। इसके बाद स्टील की इस तरीके से आपने मालिश करनी है, रंगों की ऊपर से नीचे से इस तरह से अच्छी तरह से मालिश करें और उसके बाद कपड़ा लपेटकर सो जाएं। एक हफ्ता तक लगातार इस तेल को इस्तेमाल करें।